नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी स्पेशल एजुकेशन के अभ्यर्थियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Tricky में। दोस्तों इस वीडियो में बात करूंगा आपका जो D.Ed special education intellectual disability के जो स्टूडेंट्स हैं इनके प्रैक्टिकल पर प्रैक्टिकल पर बात करूंगा। दोस्तों किस प्रकार से आपके प्रैक्टिकल में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसा कि आप सभी ने फर्स्ट ईयर में प्रैक्टिकल दिया था और मैंने वहाँ पर भी आप लोगों को वीडियो बनाई थी, क्योंकि आप सभी के काफ़ी सारे कमेंट्स थे कि आपके लिए प्रैक्टिकल के बारे में आपको बताया जाए, और यहाँ पर भी आपके प्रैक्टिकल जो हैं वो नज़दीक आ चुके हैं। फिर भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हैं कि प्रैक्टिकल का पोर्शन उनको कवर करा दिया जाए, किस प्रकार से क्वेश्चंस आएंगे, कहाँ से क्वेश्चन उठेंगे। मैंने आपको फर्स्ट ईयर में भी बताया था और सेकेंड ईयर में भी वहीं से क्वेश्चंस उठेंगे, बस आपको याद दिलाने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में। बाकी आप सभी को पता है कि कहाँ से क्वेश्चंस उठेंगे। और याद रखिएगा जो आपका सेकेंड ईयर है मैं मानता हूँ, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल देने जाइएगा तो फर्स्ट ईयर की दोस्तों पहली कॉपी जो आपकी इंट्रोडक्शन टू डिसेबिलिटी की है दोस्तों, जिस कॉपी से आप लोग पढ़ लीजिएगा। और जो आपका सेकेंड ईयर की जो दोस्तों कॉपी है आपकी कॉमन पेपर जो आपका है education in Indian emerging society का जो आपका पेपर है वहाँ से आप पढ़ लीजिएगा, ये आपका कॉमन पेपर ही है। साथ ही साथ आप फर्स्ट ईयर की एक कॉपी और आपकी है एजुकेशनल असेसमेंट, तो वहाँ से आप लोग एजुकेशनल असेसमेंट वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिएगा कॉपी को, यानी कि जो आपका थर्ड पेपर है वहाँ से आप लोग पढ़ लीजिएगा। काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो हैं वो इन कॉपियों से ही उठते हैं, यानी कि इंट्रोडक्शन टू डिसेबिलिटी होगा तो आपसे सारे एक्ट जो हैं आपके हैं, आरपीडब्ल्यूडी एक्ट हुआ, आपका पीडब्ल्यूडी एक्ट हुआ, एनटीए एक्ट हुआ, RCI हुआ, और साथ ही साथ एमआर को आईडी कब चेंज किया गया, ये सारे क्वेश्चंस मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। आपको केवल और केवल इनको याद करना है। और साथ ही साथ आपसे पूछ सकता है कि जो आपने आईपी की, तो आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है। अब हम बात कर लेते हैं जो आपकी पहली जो फाइल बनेगी, थर्ड सेमेस्टर की पहली फाइल जो थी, फाइल को सीक्वेंस में लगा करके ही ले जाइएगा, अच्छा प्रभाव पड़ता है जो आपका एग्जामिनर होता है उस पर। जो आपने इंडिविजुअलाइज एजुकेशन प्रोग्राम यानी कि आईपी की फाइल बनाई, वो बनाई आपने एसोसिएटेड कंडीशंस पर, जिसमें आपने एक लिया ऑटिस्टिक बच्चा यानी कि स्वलीन बच्चा, और दूसरा लिया आपने प्रमस्तिष्कीय पक्षाघात का बच्चा। दो बच्चे आपने यहाँ पर लिए थर्ड सेमेस्टर के अंतर्गत। और साथ ही साथ मैं आईपी की फोर्थ सेमेस्टर में भी बात कर लेता हूँ। यहाँ पर आपने मल्टी डिसेबल्ड छात्र को लिया, एसोसिएटेड डिसेबिलिटी यहाँ पर भी लगी हुई है, संलग्न दशाएं जिसको बोलते हैं, ऐसी दशा जो एक दिव्यांगता के साथ में दूसरी दिव्यांगता जो एक दूसरे को प्रभावित करती है वो एसोसिएटेड डिसेबिलिटी के अंतर्गत जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर आपने एक आईपी की, कुल मिला के आपने थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर में तीन आईपीयाँ की, दो आईपी आपकी यहाँ पर, एक आईपी आपकी यहाँ पर। अब हम देख लेते हैं कि जो आपने ऑटिस्टिक बच्चे पर आईपी की, जो कि एसोसिएटेड डिसेबिलिटी का बच्चा था, तो वहाँ पर आपने जो लॉन्ग टर्म गोल लिया, उसके बाद में जो शॉर्ट टर्म गोल लिया वो आपने एक बच्चे का तीन गोल्स लिए। दोस्तों इतना आपको क्लियर हो चुका है कि यहाँ पर आपने दो बच्चों पर आईपी की, यहाँ पर आपने एक बच्चे पर आईपी की, लेकिन गोल जो थे यहाँ पर जब आपने दो बच्चे लिए तो आपके गोल्स हो गए छः, यानी कि एक बच्चे के तीन गोल, दो बच्चे के छः गोल। यहाँ पर आपने गोल आपके हो गए, जो भी आपका शॉर्ट टर्म गोल था वो आपके यहाँ पर तीन, कुल मिला के नौ गोल्स आपके पूरे एक साल में हो गए। अब हम बात कर लेते हैं, आपसे तुरंत पूछ सकता है कि एसोसिएटेड डिसेबिलिटी क्या होती है। साथ ही साथ दूसरा क्वेश्चन आपसे कर सकता है कि आपने कौन सा टूल यूज़ किया इनके असेसमेंट करने के लिए। जब जब आपने आईपी की तो असेसमेंट टूल जो आपके थे वो कौन सा टूल आपने यूज़ किया। तो ये तो मुझे नहीं पता है आपने कौन सा टूल यूज़ किया, हाँ इतना पता है कि कौन सा टूल आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों या तो आप बेसिक एमआर यूज़ कर सकते हैं या तो आप एमडीपीएस यूज़ कर सकते हैं। आप अपनी कॉपी में जाइएगा, जो आपने फाइल बनाई है उसमें देखिएगा कि आपने कौन सा टूल यूज़ किया है, उस टूल को याद कर लीजिएगा, उसमें कितने क्षेत्र होते हैं वो याद कर लीजिएगा। जैसे मान लीजिए अगर आपने बेसिक एमआर यूज़ किया है तो दोस्तों बेसिक एमआर किसने डेवलप किया, तो रीता पेशावरिया जी ने डेवलप किया, एस वेंकटेशन जी ने डेवलप किया। और कब डेवलप किया तो 1991 से 1992 तक डेवलप किया गया, NIMH में डेवलप हुआ। बेसिक एमआर जो था दोस्तों आप सभी को पता है कि इसके अंतर्गत दो क्षेत्र आते हैं। पहला आपका आता है कौशल व्यवहार जिसको हम बोलते हैं स्किल बिहेवियर, दूसरा आपका आता है समस्यात्मक व्यवहार यानी कि प्रॉब्लम बिहेवियर। तो जो हम आईपी में यूज़ करते हैं तो उसका हम किसका यूज़ करते हैं दोस्तों, वो हम करते हैं कौशल व्यवहार का, यानी कि जो आपका स्किल बिहेवियर होता है जिसमें सात क्षेत्र आते हैं, हम उसका यूज़ करते हैं। तो आप लोग तुरंत कमेंट सेक्शन में जाइए और आप लोग सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं तो इसीलिए बेसिक एमआर एमडीपीएस के बारे में जो आपकी फुल फॉर्म्स है उसको लिखिए, कमेंट कीजिए। अच्छा लगता है दोस्तों जब आप लोग कमेंट करते हैं, लगता है कि आप लोग तैयारी कर रहे हैं।
इसी प्रकार से आपने कितने बच्चों पर किया, किस बच्चे पर किया, उसका नाम क्या था, कौन-कौन से आपने जो आपने शॉर्ट टर्म गोल्स लिए, यानी कि जो आपने लघुकालीन लक्ष्य लिया था, जो आपने लघुकालीन गोल्स लिए थे, वो कौन-कौन से गोल्स थे आपको याद करना होगा। वो कौन-कौन से लक्ष्य थे जिससे कि बच्चा आत्मनिर्भर बन सके, जो बच्चे को आपने सिखाया, तो कौन-कौन से आपने गोल्स लिए, किस बच्चे पर आपने गोल रखा, तो ये सब चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। साथ ही साथ इसी प्रकार से आपकी जो नेक्स्ट फाइल्स है वर्क एजुकेशन की, इसमें आपसे क्या कहा गया, आपने इसके अंतर्गत क्या-क्या लिखा, किस बारे में लिखा, इसको पढ़िएगा। और मैंने आपसे बताया कि एजुकेशनल असेसमेंट आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि जो उसमें यूनिट टू है मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाइएगा, जहां पर आपसे सारी चीज़ें पूछेगा कि मेंटेनेंस क्या होता है, आखिरकार कार्य विश्लेषण क्या होता है, टास्क एनालिसिस जिसको बोलते हैं क्या होता है, क्योंकि ग्रुप टीचिंग दोस्तों आपने यहाँ पर भी की है। तो ग्रुप टीचिंग कैसे करते हैं, उसमें हम किस प्रकार से छोटे-छोटे गोल्स को तोड़ेंगे, यानी कि जो आपका टास्क एनालिसिस होता है वो किस प्रकार से किया जाता है, तो ये आप लिख सकते हैं। अगर आपने बच्चे को कुछ भी करना सिखाया, यानी कि करिकुलर एक्टिविटी कराई या को करिकुलर एक्टिविटी कराई, तो आपने किस प्रकार से कराई, बच्चे को पुनर्बलन कब दिया और साथ ही साथ पुनर्बलन क्या होता है। इसी प्रकार से जो आपके फर्स्ट ईयर में एज it is मैंने आपको जितना कुछ बताया था सब आपका अप्लाई होगा सेकेंड ईयर में भी। आपने क्योंकि लेसन प्लान यहाँ पर भी कराए हैं, जो आपने फाइल्स हैं आईपी की, साथ ही साथ लेसन प्लान आपने जो मैथमेटिक के फाइव कराए और फाइव आपने कराए ऑन ईच सब्जेक्ट्स के। दोस्तों यहाँ पर मैथमेटिक, सोशल साइंस और इंग्लिश और हिंदी, यहाँ पर आपने बीस लेसन प्लान्स कराए और यहाँ पर दोस्तों आपने कराए जो आपने थर्ड सेमेस्टर में कराए वो ग्यारह लेसन प्लान्स कराए। तो लेसन प्लान क्या होता है, कैसे बनाया जाता है, ये सब चीज़ें आप लोग याद कर लीजिएगा। और साथ ही साथ जो आप पुनर्बलन देते हैं वो किस प्रकार से देते हैं, बच्चे को मोटिवेशन कैसे दिया जाता है, ये सब चीज़ें मैंने आपको पहले भी बता रखी है। आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं, केवल आपको इन सब चीज़ों को पढ़ना है और फिर से रिवीजन करना है। ज़्यादा मैं कुछ इस वीडियो में नहीं बताने वाला, क्योंकि आप सब फर्स्ट ईयर में जो हैं वो देख चुके हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी मैंने आपको बता दी, आपके सामने दिया हुआ है कि जो आपने ग्रुप टीचिंग की वो किस प्रकार से की, आईपी कैसे बनाई, किन बच्चों पर बनाई। तो यही सब चीज़ें आपको रिपीटेड चीज़ें आपको मिलेंगी। और अगर आप जो फर्स्ट ईयर की वीडियोस हैं, जो मैंने फर्स्ट ईयर में वीडियो अपलोड की थी दोस्तों, अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप उन वीडियोस को देख लीजिएगा। काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिलते जुलते मिलेंगे, काफ़ी सारे क्या 90% जो आपके क्वेश्चंस हैं वही क्वेश्चंस आपको मिलेंगे सेकेंड ईयर में भी। बस आपको अब की बार कोई सी गलती नहीं करनी है, अच्छे से आपको जो आपका प्रैक्टिकल है वो देना है। बाकी मैं आपको वीडियोस टेलीग्राम पर भी उसका लिंक सेंड कर दूंगा उन वीडियोस का, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही भी आपको लिंक मिल जाएगा। आप अगर टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। आप उन वीडियोस को देख लेंगे, समझ जाएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको करने हैं अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो। बाकी जितने भी मेरे साथ पुराने स्टूडेंट्स जुड़े हैं और जितने भी नए स्टूडेंट्स जुड़े हैं, क्योंकि फर्स्ट ईयर का आप लोग पहले से ही दे चुके हैं। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।